ओम प्रकाशं च प्रवृत्तिं च मोहमेव च पांडव न द्वेष्टि संप्रवृत्तानि न निवृत्तानि कांक्षति। उदासीनवद् आसीनः गुणैर्यो न विचाल्यते गुणा वर्तन्त इत्येव योऽवतिष्ठति नेंगते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। भगवान कह रहे हैं, चौदहवें अध्याय के आखिर के श्लोक हैं बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस। जब अर्जुन पूछते हैं कि गुणातीत के क्या लक्षण हैं, जो गुणों को लांघ चुका है, ट्रांसेंड कर चुका है, उसके क्या लक्षण हैं? किन गुणों की बात कर रहे हैं अर्जुन? तीन गुण हैं, तमस है, रजस है और सत्व है। हम सब सारे ह्यूमन बीइंग्स, हाँ जानवर भी, पर उनकी बात अभी हम नहीं कर रहे हैं। हम सब इन तीनों गुणों के अधीन अपने सारे विचार और कार्य करते हैं। ये एक बंधन की तरह है। आप अगर अवेयर नहीं हो, आप अगर जागृत नहीं हो या जागृत होने के लिए तड़प नहीं रहे हो, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप किस बंधन में फंसे हुए हो, किस जेल में बड़ी खुशी-खुशी रह रहे हो। अपने को हम तीस मार खां तो बहुत समझते हैं, आज़ाद कहते हैं, हम स्वतंत्र हैं। अपनी इच्छाएँ, अपने संकल्प, अपनी विल पावर कि हम बहुत हाँकते हैं, पर असल क्या है कि यहाँ कोई भी व्यक्ति इस पूरे विश्व में स्वतंत्र नहीं है। तीन गुणों से बंधे हुए हैं और वो तीन गुण आपका स्वभाव बनाते हैं, आपके जो एटीट्यूड्स हैं, आपके जो बिहेवियर है।
आपकी जो Habits, आदतें हैं, जब तमस आप में अधिक रहेगा तो आप दूसरों को क्रिटिसाइज करने में, ब्लेम करने में, नीचा दिखाने में बहुत आनंद पाओगे। चीज़ों को आप टालते रहोगे, कोई भी काम ठीक तरह से नहीं करोगे। टेलीविज़न के सामने या सोशल मीडिया के सामने घंटों बिताओगे गप्पे मारने में या अल्कोहल, ड्रग्स लेने में। आप इसी को परम सुख मानोगे। आप अधिकतर भूतकाल में जियोगे और अधिकतर भूत में जो घटा है उसके लिए आप दुखी रहोगे। उसने ये किया, उसको वो नहीं करना चाहिए था, मेरी ज़िंदगी में कितने ट्रॉमास थे, वो मुझे छोड़कर चला गया और वो मुझे छोड़कर चली गई। इस तरह के विचारों में आप अधिकतर समय बिताओगे। जब रजस की अधिकता होती है तो लोभ, काम और बहुत सारे कार्य, कर्मों की अधिकता, आपको फुर्सत ही नहीं होगी अपने लिए भी, अपनी फैमिली के लिए भी। आप बस काम करते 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 ताकि आपके जो संकल्प हैं, आपकी जो इच्छाएँ हैं वो पूरी हो जाएँ, ताकि आपको सुख मिले। बस इन्हीं विचारों में आप अपना पूरा दिन और पूरा जीवन निकालते रहोगे। फिर अगला है सत्वगुण। आप वर्तमान में आनंद मनाने की चेष्टा करोगे। जो राजसिक व्यक्ति है वो भविष्य में अधिकतर रहता है, तामसिक भूत में अधिकतर रहता है, एक फ्यूचर में, दूसरा पास्ट में। जो सात्विक व्यक्ति है वो वर्तमान में रहने की चेष्टा करता है। सत्व में अलग-अलग श्रेणियां होती हैं, अलग-अलग स्टेप्स हैं। तो शुरू के दिनों में आप अच्छी पुस्तकें पढ़ना, जिनको सेल्फ हेल्प बुक्स कहा जाता है, जो बड़े-बड़े संत हुए हैं या बड़े-बड़े ऑथर्स हुए हैं, उनके विचारों को समझना और उनके अनुसार अपनी जिंदगी में थोड़े परिवर्तन लाने की कोशिश करना, यहाँ से शुरू करोगे। और फिर आहिस्ता आहिस्ता आपका दिल बड़ा होगा, आप लोगों को हेल्प करोगे, दूसरों के दुखों को बांटोगे, उनको सुख पहुंचाने की कोशिश करोगे। आपकी डिमांड्स और आपकी एक्सपेक्टेशंस कम होती जाएंगी और आहिस्ता आहिस्ता जैसे आपकी मैच्योरिटी बढ़ेगी, आप ध्यान करोगे, मनन करोगे और अपने स्वरूप को जानने की चेष्टा करोगे शुरू में। और जैसे जैसे मन शांत होता जाएगा आप स्वरूप का अनुभव कर पाओगे। और अंत में फिर समाधि की अवस्था होती है जब आप यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस के साथ मर्ज कर जाओगे।
अब ये तीनों गुण हम सब में हैं, कोई भी अछूता नहीं है। सब के सब इन तीनों गुणों से ग्रसित हैं या इन तीनों गुणों के बंधन में बंधे हुए हैं। इससे आपकी आदतें बनती हैं। किसी में तमस की अधिकता है पर रजस और सत्व लुप्त हैं, हैं जरूर। रजस की अधिकता है तो तमस और सत्व लुप्त हैं पर हैं जरूर। कभी-कभी वो भी सिर उठाते हैं, कभी-कभी वो भी जागृत हो जाते हैं। उसी तरह सत्व की अधिकता है तो तमस और रजस लुप्त हैं पर कभी-कभी उठ सकते हैं। तो इन तीनों के कॉम्बिनेशन से हमारे स्वभाव बनते हैं। अब बात आती है हमारे रिलेशनशिप्स के ऊपर। पिछले एक वीडियो में हमने वो सारी बातें, आठ बातें सोची, हमने विचार किया कि हमको ये जीवन से अपने निकाल देनी है। पर अगला प्रश्न जो आपका आया वो ये है कि चलिए हम तो निकाल देते हैं, पर दूसरे व्यक्ति अगर वो हमारे पे आजमा रहे हैं, हमारे पे वो जो खराब बातें हैं हमारे पे वो अप्लाई कर रहे हैं, तब हम कैसे उसको हैंडल करें। तो इस वीडियो में ये विचार करते हैं कि दूसरे अगर हमारे को नहीं समझ पा रहे हैं, वही आठों आठों बातें अगर हम पर अप्लाई कर रहे हैं, तब हम क्या करें। पहली बात, एक एक बात को उठाएँगे, पर पहली बात ये समझो कि हर व्यक्ति, मैं रिपीट कर रहा हूँ, बेबस है। Everybody is acting compulsively in the bondage of the three qualities. उनको मालूम नहीं होता है कि वो इन तीन गुणों के कारण बंधे हैं, पर बंधे तो हैं ही ना। कितनी बार आप देखते होंगे कि वो ही पैटर्न्स आपके जीवन में रिपीट होते जाते हैं। आपके जो इर्द गिर्द लोग हैं उनके जीवन में रिपीट होते जाते हैं। आपके पेरेंट्स हैं, वो हर समय झगड़ा करते रहते हैं मान लीजिए, और सुबह झगड़ा करते हैं, शाम को वो एक साथ बैठ के चाय पी रहे होते हैं, और अगले दिन फिर सुबह झगड़ा करते हैं। वो ही पैटर्न वो सदियों तक रिपीट करते चले जाते हैं। कोई दूसरा व्यक्ति है जो छोटी-छोटी चीजों से भय खाता है, वो वही पैटर्न पूरी जिंदगी रिपीट करता जाता है। कोई ओवर थिंकिंग में पड़ जाता है, वही पैटर्न रिपीट करता जाता है। कोई बार-बार पास्ट को लेके दुखी होता रहता है, लोगों को ब्लेम करता रहता है, वही पैटर्न वो रिपीट करता जाता है। तो सबका वही हाल है। तो पहली चीज आपको ये समझनी पड़ेगी कि आपके सामने जो भी व्यक्ति है जो आपसे दुर्व्यवहार कर रहा है, वो अपनी मर्जी से नहीं कर रहा है, वो प्रकृतिवश, स्वभाववश कर रहा है।